इसे हिंदी में आम कहते हैं और अंग्रेजी में मैंगो कहते हैं इसे हिंदी में केला कहते हैं और अंग्रेजी में बनाना कहते हैं इसे हिंदी में अमरूत कहते हैं और अंग्रेजी में गुआवा कहते हैं इसे हिंदी में कटहल काते हैं और अंग्रेजी में जैक फ्रूट काते हैं इसे हिंदी में खरबुजा काते हैं और अंग्रेजी में मस्क मेलन काते हैं इसे हिंदी में सरीफा काते हैं और अंग्रेजी में कश्टड डेपल काते हैं इसे हिंदी में खुबानी कोते हैं, और अंग्रेजी में प्रिकोट कोते हैं, इसे हिंदी में पपीता कोते हैं, और अंग्रेजी में पपाया कोते हैं, इसे हिंदी में लिची कोते हैं, और अंग्रेजी में भी लिची कोते हैं, इसे हिंदी में नासपाती कहते हैं और अंग्रेजी में पीर कहते हैं इसे हिंदी में तर्बुजा कहते हैं और अंग्रेजी में वाटर मेलन कहते हैं इसे हिंदी में बेल कहते हैं और अंग्रेजी में बुडेपल कहते हैं इसे हिंदी में अनार काते हैं और अंग्रेजी में परमिग्रिनेट काते हैं इसे हिंदी में चीकू काते हैं और अंग्रेजी में सपोटा काते हैं इसे हिंदी में अनानस काते हैं और अंग्रेजी में पाइनेपल काते हैं इसे हिंदी में करमल काते हैं और अंग्रेजी में स्टार फ्रूट काते हैं इसे हिंदी में मोसम्मी काते हैं और अंग्रेजी में सुवीट लाइम काते हैं इसे हिंदी में इमिली काते हैं और अंग्रेजी में टमरिंड काते हैं इसे हिंदी में सातूत काते हैं और अंग्रेजी में मलबेरी काते हैं इसे हिंदी में निबू काते हैं और अंग्रेजी में लेमन काते हैं इसे हिंदी में अंगूर काते हैं और अंग्रेजी में ग्रेप्स काते हैं इसे हिंदी में आवला काते हैं और अंग्रेजी में गुश्बेरी काते हैं इसे हिंदी में अंजीर काते हैं अंग्रेजी में फीक काते हैं इसे हिंदी में खजूर काते हैं और अंग्रेजी में डेट काते हैं इसे हिंदी में नारियल काते हैं और अंग्रेजी में कोकोनट काते हैं इसे हिंदी में जामुन काते हैं और अंग्रेजी में बलेक बेरी काते हैं इसे हिंदी में सेब काते हैं और अंग्रेजी में एपल काते हैं इसे हिंदी में आडू काते हैं, अंग्रेजी में पीच काते हैं, इसे हिंदी में फालसेव काते हैं, अंग्रेजी में बलेक करेंट काते हैं, इसे हिंदी में कीवी काते हैं, और अंग्रेजी में भी कीवी काते हैं